Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में हिंदी का प्रैक्टिस सेट 2 देखेंगे, जिसमें आपका टोटल 50 प्रश्न है। ये सभी प्रश्न है जो फ्रेंड्स आपका बिहार पुलिस फायरमैन और उत्पाद पुलिस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप लोग को पता है फ्रेंड्स कि बिहार पुलिस फायरमैन और उत्पाद पुलिस दोनों का सिलेबस एक ही है और दोनों में हिंदी से 10 प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो हिंदी का एक वीडियो इसके पहले मैं अपलोड किया था फ्रेंड्स, आपको अब बीच बीच में हिंदी का वीडियो भी मैं प्रोवाइड कराता चलूँगा। बाकी जीके जीएस का वीडियो इसके एक घंटा के बाद आप लोग को मैं प्रोवाइड कराऊंगा। जो स्टूडेंट चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल आपका है, देखिए इसमें आपका हिंदी भाषा का उद्भव और विकास से आपका प्रश्न लिया गया है जो सिलेबस के अनुसार है, ठीक है फ्रेंड्स। पहला सवाल है, इनमें से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है, ठीक है। पूर्वी हिंदी की बोली इसमें कौन नहीं है? तो देखिए अवधी तो पूर्वी बोली के अंतर्गत आती है फ्रेंड्स, बघेली भी आती है, छत्तीसगढ़ी भी, ये तीनों भाषा है जो आपका पूर्वी हिंदी बोली के अंतर्गत आती है। बच गया आपका कौरवी, ये कौरवी है जो आपका फ्रेंड्स पूर्वी हिंदी बोली के अंतर्गत नहीं आता है। तो किसके अंतर्गत आता है याद करते चलिएगा, ये कौरवी है जो पश्चिमी हिंदी की बोली है, ठीक है। कौरवी है जो किसकी है, पश्चिमी हिंदी की बोली है। बाकी छत्तीसगढ़ी, अवधी और बघेली है जो आपका पूर्वी हिंदी की बोली है। दूसरा नंबर सवाल देखिए कह रहा है, दूसरा नंबर सवाल आपका है कि निम्न में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। देखिए पश्चिमी हिंदी की बोली कौन नहीं है, तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका दो का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखिए बघेली भी हम बताया था ना, ये जो किसका है, पूर्वी हिंदी की बोली है। तो इसमें पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, तो ये तो आपका पूर्वी हिंदी की बोली है ना, तो पश्चिमी हिंदी के कैसे होगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बाकी आपका ब्रज भाषा, ब्रज बोली, बुंदेली और कनौजी, ये सभी है जो पश्चिमी हिंदी की बोली है, जबकि बघेली है जो आपका, अ, पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, ये आपका किसकी है, पूर्वी हिंदी की बोली है, ठीक है। तो दो नंबर सवाल का correct answer option number D हो जाएगा, बघेली है जो पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, किसकी है, पूर्वी हिंदी की बोली है। तीसरा नंबर सवाल को देखिए, तीसरा नंबर सवाल है पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोलियां कौन कौन है। चलिए अभी देख लेते हैं, यहाँ पर पूरा डिटेल्स है। तो तीन का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पश्चिमी हिंदी की बोली कौन कौन है, देखिए खड़ी बोली, ब्रज बोली, बंगारू, कनौजी, बुंदेली, ये सभी है जो पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोलियां हैं। अगला सवाल को लेते हैं, तीन का सी हो गया। चौथा नंबर सवाल को देखिए, चौथा नंबर सवाल है नरसिंहपुर, सह शहडोल, देवास, खंडवा में बोली जाने वाली बोलियां का क्रम कौन कौन है। तो चार का जो करेक्ट आंसर होगा friends option number B, Narsinghpur में बुंदेली बोली जाती है और आपका शहडोल में आपका बघेली बोली जाती है, देवास में आपका मालवी बोली जाती है और खंडवा में आपका निमाड़ी बोली जाती है। पाँच नंबर सवाल को देखिए, पाँच नंबर सवाल आपका है बारेली और पटियाल पट, पटेलिया बोलियां किस जनजाति की बोली के अंतर्गत आती है। देखिए बारेली और पटेलिया बोलियां है जो कौन जाति बोलते हैं, तो ये आपका बोलते हैं भीली जाति के लोग बोलते हैं, ठीक है। पाँच का correct answer option number C, याद रखें जीके जीएस में पूछा जाता है, ये भीली लोग है जो आपका बारेली और पटेलिया बोलियां बोलती है।
छठा नंबर सवाल है, मध्य प्रदेश का प्राकृतिक सौंदर्य लोक संस्कृति और लोक जीवन सरलता के, सरलता से प्रकट हुआ है। तो देखिए मध्य प्रदेश का है ना, तो आपका लोक बोलियां में ही आपका प्रकट हुआ है, ठीक है। मध्य प्रदेश का प्राकृतिक सौंदर्य और लोक संस्कृति है जो लोक बोलियां में प्रकट हुई है। सातवां नंबर सवाल है फ्रेंड्स, देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है सात का। देखिए तो देवनागरी लिपि का जो विकास हुआ है आपका ब्राह्मी लिपि से हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सात का करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ तो ब्राह्मी लिपि से। आठवां नंबर सवाल को देखिए, आधुनिक देवनागरी का प्राचीन रूप है। आठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? आधुनिक देवनागरी का प्राचीन रूप क्या है? तो आठ का ब्राह्मी हो जाएगा, ठीक है। वही क्वेश्चन को उलट करके पूछा गया, आधुनिक देवनागरी का प्राचीन रूप है जो आपका क्या है, ब्राह्मी है, क्योंकि देवनागरी लिपि का विकास जो हुआ है आपका ब्राह्मी से हुआ है। तो आठ का correct answer option number B हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और ये सभी प्रश्न आपको इस टाइप का प्रश्न नहीं, आपको ये सब प्रश्न आपको एप्लीकेशन में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि एप्लीकेशन में बहुत सारा आपका हिंदी का भी प्रैक्टिस सेट में डाल रहा हूँ फ्रेंड्स। यानी टोटल सिलेबस के अनुसार हर एक चीज़ आपको एप्लीकेशन में मिलेगा। अभी अब थोड़ा सा वक्त दीजिए, पाँच से सात दिन, उसके बाद मैं आप लोग को एप्लीकेशन पब्लिक कर दूंगा। फिर पीडीएफ की जरूरत नहीं रहेगी फ्रेंड्स, और पीडीएफ की तरह समझिए आपका एप्लीकेशन हो जाएगा। नौ नंबर सवाल को देखिए, हिंदी लिपि में लिखी जाती है, तो हिंदी लिपि में कौन लिखी जाती है, गेस करते चलिएगा, तो देवनागरी, ठीक है। हिंदी है जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, हम लोग का जो भाषा हिंदी है वो किस लिपि में लिखी जाती है, देवनागरी में। दस नंबर सवाल को देखिए, <clears throat> प्राचीन भारतीय लिपियों में लिपि सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। बहुत अच्छा सवाल ये भी है। देखिए प्राचीन भारतीय लिपियों में जो सबसे सर्वश्रेष्ठ लिपि मानी जाती है वो किसको मानी जाती है, तो देवनागरी लिपि को ही मानी जाती है। ग्यारह नंबर सवाल को देखिए, ग्यारह नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से कौन सी लिपि देवनागरी लिपि से पर्याप्त साम्य रखती है, यानी देवनागरी लिपि के समतुल्य यानी कि सम, उसके जैसा कौन सा लिपि है, तो ग्यारह का करेक्ट गुजराती लिपि हो जाएगा, ठीक है। जो गुजराती लिपि है जो देवनागरी लिपि से पर्याप्त समानता या साम्य रखती है, ग्यारह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। बारह नंबर सवाल देखिए, वर्णमाला से देखते हैं फ्रेंड्स, अभी हम लोग अपना देख लिए, क्या देखिए अभी भाषा, अभी क्या था हर टॉपिक में आपका हिंदी भाषा का उद्भव, ठीक है। तो हिंदी भाषा का उद्भव से प्रश्न पूछा जाता है, तो हिंदी भाषा का, भाषा का उद्भव और लिपि से जो संबंधित था कुछ यहाँ पर हम लोग प्रश्न देख लें। अब देखिए वर्णमाला से, वर्णमाला आपको पढ़ना है फ्रेंड्स सिलेबस में, बिहार पुलिस फायरमैन क्या उत्पाद पुलिस में भी। तो बारह नंबर सवाल देखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, चलिए गेस करते चलिएगा। बारह का करेक्ट आंसर हो, भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो क्या होता है, वर्ण होता है, ठीक है। भाषा की सबसे छोटी इकाई अ, देखिए कभी कंफ्यूज इसमें नहीं होएगा फ्रेंड्स, कहीं कहीं पर आपका ध्वनि भी लिखा रहेगा, ठीक है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई कहीं कहीं पर आपका क्या देखने को मिलेगा, तो वहाँ पर आपको ध्वनि लिख देगा। तो ध्वनि, ध्वनि को ही तो वर्ण कहते हैं ना, इसलिए याद रखिएगा। तो देखिए बहुत सारा प्रैक्टिस सेट में लिखा रहेगा भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, तो आपका क्या दे देगा, ध्वनि दे देगा। क्या दे देगा, ध्वनि दे देगा। तो ध्वनि को ही हम लोग क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो बारह का correct answer option number C होगा। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, तो वर्ण है, ठीक है, और ध्वनि को ही वर्ण कहते हैं। तो बारह का करेक्ट आंसर सी हो गया। तेरह नंबर सवाल को देखिए, तेरह नंबर सवाल आपका है वर्णमाला किसे कहते हैं। चलिए गेस कीजिए, वर्णमाला किसे कहते हैं, तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी ह्रस्व ध्वनि है। चलिए ह्रस्व ध्वनि इसमें से आपको छांटना है। तो ह्रस्व ध्वनि देखिए, ह्रस्व वो कौन है, यही है ना, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। ये आपका दीर्घ हो जाएगा फ्रेंड्स, ये ह्रस्व है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर सवाल, क ग ज फ ध्वनियाँ किसकी है। चलिए ये सब ध्वनियाँ जो किसकी है, पंद्रह नंबर सवाल का। <clears throat> देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डॉट जैसा लगा रहता है, तो इससे पता चलता है कि हाँ अरबी फारसी, फारसी का जो भी देखिएगा लिखा रहेगा शब्द फ्रेंड्स ध्वनि उस पर ऐसे रहेगा, फ रहेगा, तो यहाँ पर देखिए इस तरह से दिया हुआ रहेगा। तो इसका correct answer option number B होगा, क ग ज फ ध्वनियाँ अरबी फारसी की है। <clears throat> सॉरी। सोलह नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, वह वर्ण जिसका उच्चारण तालु से होता है वह है। तो तालु से जो वर्ण का उच्चारण होता है फ्रेंड्स उसे क्या कहते हैं, तो सोलह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तालव्य वर्ग कहते हैं। सत्रह नंबर सवाल, व्यंजन कितने होते हैं। चलिए व्यंजन कितने होते हैं, सत्रह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, टोटल व्यंजन की संख्या अगर देखा जाए तो तैंतीस होती है, ठीक है, थर्टी थ्री होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सब <coughs> सॉरी, स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण को व्यंजन कहते हैं। देखिए अगर व्यंजन का परिभाषा कहें पूछा जाए फ्रेंड्स तो किस क्या कहेंगे कि स्वर्ण की सहायता से जो बोले जाता है उसे क्या कहते हैं, व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। तो व्यंजन की कितनी संख्या टोटल है, तो तैंतीस है। और इसमें देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ और आपको कहीं कहीं देखने को मिलेगा, ऐसे जनरली तो तैंतीस माने जाते हैं, लेकिन एक द्विगुण, ठीक है फ्रेंड्स, द्विगुण व्यंजक जो एक आपका होता है ड़ और क्या होता है एक ढ होता है, इसको अगर जोड़ दीजिएगा द्विगुण को, द्विगुण व्यंजन को जोड़ दीजिएगा तो टोटल कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर इसी तरह से क्वेश्चन पूछता है कि व्यंजन कितने होते हैं, तो तैंतीस होते हैं, लेकिन इसमें अगर द्विगुण, द्विगुण जो आपका ड़ और ढ को जोड़िएगा तो पैंतीस हो जाएगा, लेकिन ऐसे आपका तैंतीस होगा, ठीक है। चलिए वो भी सवाल आएगा आगे। अठारह नंबर सवाल, हिंदी वर्णमाला में उष्ण व्यंजन कौन से होते हैं। चलिए अठारह का तो देखिए जिनके जिन व्यंजनों के उच्चारण में श्वास रगड़ खाकर निकलती है, ठीक है, रगड़ खाने के कारण क्या होता है, श्वास से कुछ उष्मा उत्पन्न होती है, ठीक है, बोलिएगा तो फ्रेंड्स लगेगा कि हाँ उससे कुछ आपका उष्मा निकल रहा है, वे उष्म व्यंजन कहलाते हैं। जैसे आपका देखिए तालव्य श, श बोल के देखिए मूर्धन्य स, उसके बाद में स, फिर ह, ह बोल के देखिए फ्रेंड्स थोड़ा गर्म वायु आपका मुँह से निकलेगा, ठीक है, तो उसी को हम लोग उष्म व्यंजन कहते हैं। तो देखिए सब बोल के देखिए ट में नहीं निकल रहा, ठ में नहीं निकल रहा, इतना ड में नहीं, ढ में नहीं, लेकिन यहाँ देखिए श, तालव्य श, स, स, ह, इसको बोलिएगा तो आपका गर्म वायु मुँह से निकलेगा, तो इसी को हम लोग उष्ण व्यंजन कहते हैं। तो अठारह का correct answer option number A हो जाएगा। उन्नीस नंबर सवाल को देखिए, य र ल व व्यंजनों को कहते हैं। देखिए य र ल व व्यंजन को क्या कहते हैं, तो अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। उन्नीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। देखिए य र ल व को क्या कहते हैं, अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। इसका उच्चारण होता है, इसका ध्वनि जो निकलता है कहाँ, कंठ से निकलते हैं, याद रखिए। अंतस्थ, अंतस्थ, अंतस्थ व्यंजन का जो आपका ध्वनि कहाँ से निकलता है, तो कंठ से निकलता है। तो य र ल व सभी को क्या कहते हैं, अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। बीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी महाप्राण ध्वनि है। चलिए महाप्राण ध्वनि, तो देखिए आपका फ्रेंड्स उच्चारण में वायु प्रक्षेप की दृष्टि से व्यंजन दो प्रकार का होता है, एक अल्प प्राण होता है फ्रेंड्स, एक महाप्राण होता है, ठीक है। तो महाप्राण किसे कहते हैं फ्रेंड्स, उसके बाद महाप्राण व्यंजनों के उच्चारण में हकार जैसी ध्वनि विशेष रूप से होती है, ठीक है। तो इसमें बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा ख, ठीक है। ये हो गया आपका महाप्राण, महाप्राण ध्वनि के अंतर्गत आएगा बीस का। तो बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स इसका जो <clears throat> इसका डिटेल भी मैं आपका जो एप्लीकेशन है उसमें आपका अल्पप्राण महाप्राण के बारे में सब्जेक्टिव लिख दिया हूँ, उससे संबंधित प्रैक्टिस सेट दिया हूँ। तो एप्लीकेशन जब मैं पब्लिक करूँगा तो उसमें आप लोग पढ़िएगा तो इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होते चलेगा। ये प्रैक्टिस सेट यहाँ देखते चलें। तो निम्नलिखित में से कौन सी महाप्राण ध्वनि है, तो आपका ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। इक्कीस नंबर सवाल को देखिए, पंचानन शब्द में अनुस्वार किस ध्वनि के स्थान पर प्रयुक्त किया गया है। पंचानन में देखिए इक्कीस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कहाँ पे, तो आपका ञ का स्थान पर किया गया है। तो इक्कीस का है जो correct answer option number B हो जाएगा। अगला है कौन सा घोष वर्ण है, ठीक है, घोष और घोष भी इसको मैं डिटेल सब्जेक्ट उसमें बता दूँ एप्लीकेशन में। तो बाईस नंबर सवाल का घोष किसे कहते हैं, तो देखिए इसका डिफिनेशन मैं बताता हूँ जहाँ तक मुझे पता है कि जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियाँ कंपन होती है, ठीक है, स्वर्ण तम स्वर्ण तंत्रियाँ जो क्या होती है कंपन होती है, उसे क्या वो घोष वर्ण कहलाते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर बाईस का जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, म, ठीक है फ्रेंड्स, म यानी कि स्वर तंत्रियाँ इसमें कंपन होती है। ऐसे देखिए हर वर्ग का तीसरा चौथा और पांचवा व्यंजन, ठीक है, तीसरा चौथा पांचवा व्यंजन है जो आपका घोष वर्ण के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, हर वर्ग का, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे मैं आपका क कर दिए, ख कर दिए, ग कर दिए, घ कर दिए और अंग कर दिए। अब इसमें देखिए कौन कौन बता रहे हैं फ्रेंड्स, तीसरा चौथा और तीसरा चौथा और पांचवा, तो क ख ग, ठीक है फ्रेंड्स, क ख ग ये हो गया तीसरा, और घ और ड़, यानी कि घ, ग घ ड़ ये सभी जो घोष वर्ण के अंतर्गत आएंगे, क्योंकि ग बोलिएगा, घ बोलिएगा और ड़ बोलिएगा तो देखिए स्वतंत्रिया में क्या कंपन होती है। याद रखिएगा कि आपका हर वर्ग का तीसरा और चौथा और पांचवा व्यंजन है जो आपको घोष वर्ण के अंतर्गत आते हैं। घोष वर्ण किसे कहते हैं, अभी मैंने बताया कि जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वतंत्रिया में कंपन होती है उसे घोष वर्ण कहते हैं। तो देखिए तीसरा चौथा पांचवा कह रहा है फ्रेंड्स, तो देख लीजिए यहाँ पर आपका, देखिए तो ये है आपका तीसरा है नहीं, दूसरा ये भी नहीं है, च भी नहीं है, ठ भी नहीं है। ये देखिए आपका प है जो पांचवा अक्षर है, जैसे कि प फ ब भ म। तभी मैंने बताया था कि हर एक वर्ग का जो तीसरा चौथा पांचवा है जो घोष वर्ण के अंतर्गत आता है। अब बाकी आ जाएगा जो घोष वर्ण के अंतर्गत आएगा, तो देखिए आपका म है ना पांचवा अक्षर, तो पांचवा अक्षर इसका आपका घोष वर्ण हो जाएगा। तेईस नंबर सवाल को देखिए, तेईस नंबर सवाल आपका हिंदी में स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले अक्षर क्या कहलाते हैं। चलिए बहुत अच्छा सवाल ये भी है। तो देखिए जिन वर्णों के उच्चारण में बिना किसी बाधा के होता है फ्रेंड्स उसे क्या कहेंगे, तो आपका तेईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्वर। ठीक है, स्वर है जो किसी की सहायता से नहीं स्वयं बोला जाता है। हिंदी में स्वतंत्र रूप से बोला जाने वाला अक्षर क्या कहलाता है, स्वर कहलाते हैं। और व्यंजन है जो स्वर की मदद से बोला जाता है। ठीक है, चौबीस नंबर, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं। ठीक है, अंत में अ आता है उसे क्या कहते हैं, तो चौबीस का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका अकारांत कहते हैं। ठीक है, अकारांत, अ आएगा तो अकारांत और आएगा तो आकारांत कहेंगे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, जिन शब्दों को आता है उन्हें अकारांत कहते हैं। पच्चीस नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से कौन अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं, तो अल्प प्राण वर्ण कौन कहते हैं, तो जिन व्यंजनों के उच्चारण में वायु कम निकलते हैं उसे अल्प प्राण कहते हैं, और जिस वायु जिस जिस व्यंजन को उच्चारण में ज़्यादा वायु निकलता है उसे महाप्राण कहते हैं। तो देखिए अल्प प्राण इसमें कौन हो जाएगा पच्चीस का, क ग में देखिए बिल्कुल नहीं निकलता है, क ग इसमें निकलता है वायु नहीं निकलता, तो अल्प प्राण हो जाएगा। नासिक व्यंजन कौन सा है, छब्बीस नंबर सवाल को देखिए, नासिक व्यंजन के अंतर्गत कौन आएगा, तो छब्बीस का ही होगा आपका ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, प्रत्येक वर्ग का पांचवा व्यंजन है जो आपका नासिक व्यंजन के अंतर्गत आता है। प्रत्येक, याद रखिएगा फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ कि प्रत्येक वर्ग का पांचवा व्यंजन है जो आपका क्या आता है, नासिक की व्यंजन कहलाता है। जैसे पांचवा में क ख ग ड़, ये आपका हो जाएगा नासिक के हो जाएगा। उसके बाद च छ जो है आपका यहाँ ये भी हो जाएगा। उसके बाद में आपका न हो जाएगा, ठीक है, तथ तथ न हो गया। उसके बाद में तथ तथ न हो गया। उसके बाद में लास्ट में म हो गया, यानी कि ड़ ञ और टवर्गी न, फिर दंत न और म, ये सभी है जो फ्रेंड्स आपका तब ये सभी किसके अंतर्गत आएगा? तो नासिक व्यंजन के अंतर्गत आएगा। तो याद रखिएगा कि हर एक आपका प्रत्येक वर्ग का पांचवा व्यंजन जो है, प्रत्येक वर्ग का पांचवा व्यंजन होता है वो क्या होता है आपका नासिक व्यंजन होता है। तो देखिए इसमें पांचवा कौन है फ्रेंड्स आपका, ये है ना च छ ज झ यही है। तो ये आपका है जो क्या हो जाएगा, नासिक व्यंजन हो जाएगा। अगला वर्णमाला किसे कहेंगे? वर्णमाला किसे कहेंगे सत्ताईस का, तो देखिए वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहेंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर सवाल को देखिए, हिंदी भाषा में कितने व्यंजन है? अभी मैं हम लोग ने बात किए थे फ्रेंड्स अट्ठाईस का, तो भी बताए थे कि कितना टोटल तैंतीस होता है जनरली, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हिंदी वर्णमाला में वर्ण कितने हैं, ठीक है, यहाँ पर सिर्फ व्यंजन की बात की जा रही थी तो आपका तैंतीस बताया, लेकिन अगर टोटल वर्णों की संख्या देखा जाए फ्रेंड्स तो आपका टोटल कितना फिफ्टी टू होता है ना, फिफ्टी टू होता है। इसमें थोड़ा सा देखिए डिटेल बताता हूँ, याद रखिएगा। हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या बावन है फ्रेंड्स, जिसमें ग्यारह स्वर जोड़ते चलिए, ग्यारह स्वर हो गया और दो आयोगवाह होता है, ठीक है, दो आयोग कौन कौन, अन और अह, ठीक है फ्रेंड्स, अन और अह आयोगवाह होता है। तो ये आपका ग्यारह क्या हो गया, स्वर हो गया, दो आपका आयोगवाह हो गया, तैंतीस है जो व्यंजन हो गया, और दो है जो आप बताए थे फ्रेंड्स आपका द्विगुण बताए थे ना, वो दो हो गया, और चार हो गया जो आपका संयुक्त अक्षर हो गया, यानी चार। अब जोड़ लीजिए टोटल, चार दो छः तीन नौ दी, चार दो छः तीन नौ दो बारह, एक कितना हो गया आपका तेरह, चार दो छः तीन नौ दो ग्यारह एक बारह, बारह का कितना हो गया दो हो गया, और तीन एक चार एक कितना हो गया पाँच, आ जाता है टोटल पाँच। पुनः एक बार याद कर ले फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है। देखिए स्वरों की संख्या कितनी होती है टोटल, तो ग्यारह होती है। याद करते चलें, दो होता है जो आयोगवाह होता है, आयोगवाह किसे कहते हैं, अन्न और अ, जो अनुस्वार ऊपर पड़ता है ये आपका पड़ता है अन्न अ है जो आयोगवाह, तो ग्यारह आपका टोटल स्वर हो गया, ग्यारह दो हो गया आपका क्या आयोगवाह हो गया, और तैंतीस हो गया जो आपका व्यंजन हो गया, और दो हो गया द्विगुण बताए फ्रेंड्स आपका जो बताए थे ढ और ड़ जो आपका द्विगुण हो गया। उसके बाद में आपका चार संयुक्त अक्षर हो गया फ्रेंड्स, ठीक है, जैसे आपका ये जो अक्षर के अंतर्गत ये आता है छः, ठीक है, तो अब जो इसको जोड़िएगा तो टोटल कितना आता है, चार दो छः तीन नौ दो ग्यारह एक बारह का दो और तीन एक चार पाँच, बावन आ गया ना, तो दोनों याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, सभी को याद रखना है। सिर्फ व्यंजन पूछेगा तो तैंतीस हो जाएगा, हिंदी वर्णमाला में वर्णों की टोटल संख्या कहेगा तो आपका बावन हो जाएगा, जिसमें आपको मैं अभी सब बता दिया। तीस नंबर सवाल को देखिए, तीस नंबर सवाल है व्यंजन और स्वर के संयुक्त रूप को क्या कहते हैं। बहुत अच्छा सवाल है भी है तीस का, व्यंजन और स्वर के संयुक्त रूप को क्या कहते हैं, तो तीस का जो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, अक्षर कहते हैं, ठीक है। इकतीस नंबर, हिंदी भाषा में कितने स्वर होते हैं, अभी मैंने देखा तो कितना ग्यारह स्वर होते हैं। बत्तीस नंबर, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है। चलिए सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि या वर्ण होते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है फ्रेंड्स कि आपका स्त्र एक संयुक्त व्यंजन है। जी हाँ, संयुक्त व्यंजन की संख्या चार है, अभी मैंने बताया था। स्त्र एक इसमें किन दो वर्णों को सम्मिलित किया गया है, यानी जो आपका ये स्त्र लिखते हैं तो किन दो व्यंजन के मेल से बनता है, तो तैंतीस का correct answer option number C हो जाएगा, ठीक है। तालव्य स और जोड़ क्या होता है, र होता है, दोनों को मेल से क्या बनता है, तो आपका ये स्त्र बोलता है, ठीक है। जो हम लोग यूज करते हैं फ्रेंड्स, जैसे श्रमिक लिखते हैं या और कुछ श्रीमान लिखते हैं, तो उसमें जो रहता है तो किस किस कौन कौन शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, कौन कौन व्यंजन से, तो आपका तालव्य स और र वर्णों के मेल से बना होता है। मूल स्वरों की संख्या कितनी है, मूल स्वर संख्या कितनी है फ्रेंड्स, चलिए चौंतीस का देखिए, मूल स्वरों की संख्या कितना होती है टोटल, तो आपका मूल स्वरों की संख्या कितनी होती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चार होती है, ठीक है। जो मूल, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, मूल स्वर, टोटल स्वर तो ग्यारह आप बता रहा है ना, टोटल स्वरों की संख्या कितनी, स्वर, स्वरों की संख्या ग्यारह होती है, लेकिन इसमें मूल स्वर कहेगा तो इसमें मूल स्वरों की संख्या टोटल कितनी होती है, चार होती है। ये चार कौन कौन होती है फ्रेंड्स याद रखिएगा, जैसे कि आपका अ हो गया, उसके बाद में ह्रस्व ई हो गया, ह्रस्व उ हो गया, और एक क्या होता है आपका री होता है। यही है जो आपका चार है जो मूल स्वर है, ठीक है, एक दो तीन चार, यही है जो चार आपका मूल स्वर है, अ ई उ और री, ये है जो आपका चार मूल स्वर है। तो correct answer option number A हो जाएगा। टोटल स्वरों की संख्या तो ग्यारह है, लेकिन चार है जो आपका मूल स्वर है। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, शब्दों की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है। देखिए क्वेश्चन को उलट पुलट करके वही पूछा जा रहा है, तो शब्दों की सबसे छोटी इकाई को क्या कहेंगे, वर्ण ही कहेंगे ना, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छत्तीस नंबर सवाल, स्वर ध्वनि के प्रकार हैं, स्वर ध्वनि के प्रकार कौन है इसमें, चलिए छत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों हो जाएगा, ठीक है, दीर्घ स्वर, ह्रस्व स्वर और प्लुप्त, ये स्वर ध्वनि का प्रकार है। स्वर के कितने प्रकार होते हैं फ्रेंड्स, तो याद कर लिए, स्वर के तीन प्रकार होते हैं, कौन कौन होते हैं, तो ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर, ये तीन ही प्रकार के स्वर होते हैं, ठीक है। तो स्वर के कितने प्रकार होते हैं, तीन होते हैं, तीनों देखिए याद रखिएगा। मात्रा स्वर को क्या कहते हैं, जो मात्रा स्वर होता है उसे क्या कहते हैं, तो सैंतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समरूप उसे कहते हैं। अड़तीस नंबर सवाल को देखिए, अड़तीस नंबर सवाल है, निम्न में अर्ध स्वर कहलाता है, अर्ध स्वर कौन सा कहलाता है, अड़तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपका हो गया य, र, ल, व अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं, इन चारों में से यह है जो विशुद्ध अर्धस्वर है, ठीक है, विशुद्ध अर्धस्वर है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनचालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी व्यंजन ध्वनियाँ स्पर्श संघर्षी कहलाती है, स्पर्श संघर्षी कौन कहलाती है, उनचालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए, <clears throat> च, छ, ज, झ, ये सभी है जो आपका ध्वनियाँ है जो स्पर्श संघर्षी कहलाती है, ठीक है, कौन कौन, च, छ, ज, झ, ञ।
सॉरी च छ ज झ, च छ ज झ, ये सभी है जो आपका आपका कौन सी स्पर्श संघर्षी कहलाती है। तो उनचालीस का correct answer option number A हो जाएगा। चालीस नंबर वर्णों के भेद है, तो वर्ण के वर्णों के कितने भेद होते हैं? चालीस का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, वर्णों के मुख्य रूप से देखा जाए तो दो भेद होते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्वर्ण वर्ण तथा व्यंजन वर्ण। वर्णों के दो ही प्रकार होता है ना, स्वर्ण वर्ण और व्यंजन वर्ण। लेकिन अभी हम लोग ने देखा था फ्रेंड्स स्वर के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। स्वर का स्वर्ग का स्वर का पर, प्रकार पूछेगा तो तीन हो जाएगा, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। लेकिन वर्ण के प्रकार पूछेंगे तो दो होगा, कौन कौन? स्वर व्यंजन और व्यंजन व्यंजन वर्ण। इकतालीस नंबर सवाल है, हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती है? इकतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका बी। हिंदी में जो ध्वनियाँ है चार प्रकार की होती है, ठीक है, कितने प्रकार की? तो चार प्रकार की। इकतालीस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। पाँच बयालीस नंबर सवाल को देखिए, बयालीस नंबर सवाल है कि जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे क्या कहते हैं? ऊपर से जीभ लगाने के बाद होता है बयालीस का, तो उसे दंत कहेंगे, ठीक है। जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाकर ने से होता है उसे दं दंत कहेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तैंतालीस नंबर सवाल देखिए, निम्न में दीर्घ स्वर है, दीर्घ स्वर कौन है? तैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका दीर्घ, ये देखिए यहाँ पर है, ठीक है। चौवालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से संयुक्त व्यंजन वर, संयुक्त वर्ण है, संयुक्त वर्ण अभी देखिए अभी मैंने बताया था आपका स और र से बना था ना, तो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए चौवालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से दंत दंतव्य वर्ण है, दंतव्य वर्ण कौन सा है? तो दंतव्य वर्ण हो जाएगा आपका फ्रेंड्स देखिए पैंतालीस का correct answer option number C हो जाएगा, ठीक है। तो अगला सवाल छियालीस नंबर, निम्न में ओष्ठ वर्ण कौन सा है? तो जो इसका उच्चारण ओष्ठ से होता है, तो देखिए कौन होगा छियालीस का, छियालीस का हो जाएगा देखिए ऊ, ऊ बोलेगा फ्रेंड्स, ओष्ठ से होता है इसका, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सैंतालीस नंबर, एक से अधिक वर्णों के मेल को कहते हैं, एक से अधिक वर्ण जब मेल मिलता है फ्रेंड्स तो उसे हम लोग क्या कहेंगे सैंतालीस का, तो उसे अक्षर कहेंगे, ठीक है। अगला सवाल अड़तालीस नंबर सवाल, हिंदी भाषा में ध्वनियाँ कौन सी है जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती है? तो स्वतंत्र रूप से बोली लिखी जाती है, अभी मैंने बताया था आपका स्वर हो जाएगा। उनचास नंबर सवाल को देखिए, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं उसे क्या कहते हैं? वही क्वेश्चन को घुमा के दिया है फ्रेंड्स, स्वर कहते हैं। पचास नंबर सवाल को देखिए कि भिन्न भिन्न स्वरों के मेल से जो स्वर उत्पन्न होता है उसे कहते हैं, भिन्न भिन्न स्वरों के मेल से जो स्वर उत्पन्न होता है उसे क्या कहेंगे? तो उसे हम लोग संयुक्त स्वर कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। इक्यावन नंबर आज का लास्ट सवाल देखते हैं फ्रेंड्स, कल इसमें से जो पचास प्रश्न बचा हुआ है फ्रेंड्स उसको कल मैं पचास प्रश्न इसको करवा दूंगा। एक घंटा के बाद आपको जीके जी इसका भी प्रैक्टिस सेट पचास प्रश्नों को मैं अपलोड करूंगा, तब तक ये हिंदी वाला देखिए। लास्ट सवाल देखिए फ्रेंड्स, स्वर किसका भेद है? इक्यावन का करेक्ट आंसर है स्वर्ण किसका भेद है? तो वर्ण का भेद है, ठीक है। तो इसी टाइप का फ्रेंड्स देखिए हिंदी का प्रैक्टिस शीट करते रहिएगा तो मेरे हिसाब से आपका फायरमैन में और बिहार पुलिस में आपका हिंदी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो हर एक एंगल से सब तरह से पढ़ लेना है फ्रेंड्स, चैप्टर वाइज मैं आपको करवा दूंगा। बाकी तो आपका प्रैक्टिस सेट के लिए आपको बहुत सारा मिल जाएगा। ए, मेरा जो एप्लीकेशन है फ्रेंड्स उस पर कम से कम तो आपको 1000 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट हिंदी का मैं कोशिश कर रहा हूँ उस पर डाल दूँ फ्रेंड्स, ताकि सभी तरह से आपका सिलेबस के अनुसार पढ़ ले। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thank you, धन्यवाद।